हेलो फ्रेंड्स, सभी को नमस्कार। साथियों, आज की वीडियो आपके बैंक में जमा पैसे से संबंधित है। जो पैसा आपका बैंक में जमा है उसके लिए आज की वीडियो मैंने बनाई है। इस वीडियो के माध्यम से आपको एक खबर देनी है। अगर देश के इन तीन बैंकों में आपका पैसा जमा है तो आपके लिए है ये खबर। ये खुद आरबीआई ने बताई है बात। साथियों, वीडियो शुरू करने से पहले आपसे निवेदन है कि यदि आपने अभी तक मेरा YouTube channel subscribe नहीं किया है तो प्लीज़ आप मेरा YouTube channel subscribe करें। चलिए देखते हैं आज आरबीआई ने कौन सी बड़ी बात बताई है। देश के इन तीन बैंकों में जमा है आपका पैसा तो आपके लिए है ये खबर, खुद आरबीआई ने बताई है ये बड़ी बात। डीएसआईबी यानी डोमेस्टिक सिस्टमेटिकली इंपॉर्टेंट बैंक्स, जिसका मतलब ऐसे बैंक जिन पर सबसे ज़्यादा भरोसा किया जा सके। आरबीआई के मुताबिक इनमें तीन बड़े बैंक शामिल हैं। बीते कुछ महीनों से बैंकिंग सेक्टर में कई तरह की खबरें आईं, कई बड़े बैंकों के डूबने की भी खबर आई है। इस तरह की खबर से आम आदमी अपने पैसे को लेकर काफ़ी चिंता में पड़ गया कि उसका पैसा सुरक्षित है या नहीं। आए दिन आरबीआई खुद ग्राहकों को इस तरह की घटनाओं से सचेत करता रहता है। अब आरबीआई ने देश के तीन बड़े बैंकों पर सबसे भरोसेमंद होने की मोहर लगा दी है। मतलब है कि यदि आपका पैसा इन तीन बैंकों में है, यानी कि अगर आपने यहाँ पर अपना पैसा सुरक्षित कर रखा है, आपका पैसा इन तीन बैंकों में जमा है, तो वो पूरी तरह से सुरक्षित है। भारतीय रिजर्व बैंक ने जिन तीन बड़े बैंकों का जिक्र किया है वो है भारतीय स्टेट बैंक, icici bank और hdfc bank. अगर आपका पैसा यानी कि आपका खाता इन तीन बैंकों में से किसी एक में है तो आपका पैसा पूरी तरह से सुरक्षित है, आपको चिंता करने की कोई बड़ी बात नहीं है। आरबीआई ने डीएसआईबी की लिस्ट में जारी करते हुए यह बताया है। क्या होता है डीएसआईबी? डीएसआईबी यानी कि डोमेस्टिक सिस्टमेटिकली इंपॉर्टेंट बैंक्स, जिसका मतलब ऐसे बैंक जिन पर सबसे ज़्यादा भरोसा किया जा सके। आरबीआई ने इस लिस्ट को जारी करते हुए यह बताया है कि देश में ये तीन ऐसे बैंक हैं जिन्होंने विपरीत परिस्थिति में भी ग्राहकों का भरोसा कायम रखा है। दरअसल कोरोना काल के दौरान बैंकिंग सेक्टर की हालत भी खराब हो गई थी। इसके अलावा यस बैंक प्रकरण के बाद आम जनता में यह डर समा गया था कि क्या बैंक में उनका पैसा सुरक्षित है।
अब जानते हैं क्या कहा है आरबीआई ने। आरबीआई ने डीएसआईबी 2020 की लिस्ट जारी करते हुए बताया है कि एसबीआई, आईसीआईसीआई और एचडीएफसी का नाम बड़े कर्जदाता बैंकों में शामिल है, जो विपरीत परिस्थिति के बावजूद भी 2020 में व्यवस्थित रूप से महत्वपूर्ण घरेलू बैंकों के रूप में बरकरार हैं। अगर हम भारतीय स्टेट बैंक की बात करें तो यह बैंक जोखिम रहित परिसंपत्तियों के परिषद प्रतिशत के रूप में अतिरिक्त सीआईटी एक की आवश्यकता जीरो दशमलव छः प्रतिशत है, जबकि आईसीआईसीआई और एचडीएफसी के लिए यह जीरो दशमलव दो प्रतिशत है। तो साथियों, इस वीडियो के माध्यम से आपको बताना था कि अगर आपका पैसा इन तीन बैंकों में शामिल है, तीन बैंकों में आपका पैसा इनमें जमा है, तो कोई चिंता वाली बात नहीं है। इस बात पर आरबीआई ने भी मोहर लगा दी है। तो आशा करता हूँ यह वीडियो आपको पसंद आएगी। अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो इसे आप लाइक करें, साथ ही मेरे youtube channel को भी सब्सक्राइब करें। मिलते हैं आपसे बहुत जल्द अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, हैव ए नाइस डे।